विल्कम और विल्कम बैक तो माइचानल जैसा कि आप देख राज हम मनाएंगे मिरच का चार चलिए स्टार्ट करते हैं मिरच लिया है ग्रीन वाला और अजवायन मेधी दाना जीरा मंगरेल और और को हमने गर्म करने के लिए को फिर गरम करने के लिए तुर आपको पांस मिन सबसे पहले आपको थोड़ा सा मेथिदान डाल देना है और फिर उसके बाद आपको इसके अंदर थोड़ा सा जीरा डाल देना है और फिर उसके बाद आपको इसके अंदर अजवैन को डालना है थोड़ा सा जवैन डाल दोगे आप और फिर उसके बाद आपको थोड़ा सा इ करेंगे आप सकते हो य हमने डायरेक्ट टालना उसके बाद की अंदर हम धनिया डाले तु हम नंया पॉलेंगे तो हम बता देंगे धनिया पॉल्टर कैसे मतलब बनाया जाता है तो आफ देख सकते हो इसन के सारी चीज़ों को टाल करяж के स्वादानी साथ कुंवाक डाल देना है सलिक से आफ देख सकते हो नमक डालने तो इसे हम 5 मिट के लिए ढखेंगे और ढख करके छोड़ देंगे फिर से इसे हम खोल करके देखेंगे तो आप देख सकते हो हमारा मिर्चे का चार जो है एक दम से पक चुका है तो इसे हम अच्छी तरीके से 5 मिट के लिए और इसे ही पकने देंगे दीमे फ्लेम में ही तो आप देख सकते हूं हमारा मिर्चे का चार पप चुका है और फिर से हम एक निकाल लेंगे तो आप देख सकते हो हमारा मिर्चे का चार बन करके तयार है आप भी बनाओ बताना कि हमाई रेस्पी कैसी हुआ